नमस्कार अखाड़ा में आपका स्वागत है लेकिन ये अखाड़ा है जो चार हफ्थे हो गए और थमने का नाम नहीं ले रहा ये महायूत बर्ण की और बढ़ने वाला है व्लादिमीर पुटिन अड़े हुए है डटे हुए है पूरी तरह से यूक्रेन पर कबज़ा करना च एक दूसरे पर पूरी तरह से हावी होने की कोशिश की जा रही है लेकिन यूक्रेन दीरे धीरे तबाह होता जा रहा है और रूस के कबजे पे आता जा रहा है वहाँ बाइडन और अमरीका और नेटो ताकतें बहुत कुछ कहतो रही है लेकिन कर क्या रही है दावेक दोनो हफते से चल रहा ये महयुद थमने नहीं बढ़ता हुआ स्वरूप देता हुआ दिख रहा है अब आपको बता दें यहां अखाडा में कि व्लादमीर पुतीन ने फैसला कर लिया है कि चाहे कुछ भी हो कीव पर पूरी तरह से कबजा तो करूंगा ही सत्ता नहीं बतलूंगा लेकिन इसे रूस के आधीन कर दूंगा यूकरेन को ये मंचा लेकर व्लादमीर पुतीन चल रहा हैं और ये भी कह चुके हैं कि अगर तीशो आफिशो युद्ध आप छेड़ते हो तो ये यूएस और नेटों की गलती होगी मेरी नहीं मेरी मांगे बिलकुल साफ थी लेक लेकिन इसमें बरबाद कौन हुआ यूकरेन घर से पलायन किसको करना पड़ा यूकरेनियों को कम से कम एक लाक से ज्यादा परिवार बेघर हो चुके हैं घर से निकल चुके हैं ये बताया जा रहा है एक करोड से ज्यादा परिवार क्योंकि 10 मिलियन का पलायन का नंबर आ अब बारी स्टील प्लांट पर रूस का हमला, मार्यू पोल में स्टील प्लांट पूरी तरह से तबाह, अब मार्यू पोल स्ट्टीजिकली हर बार मैं आपको कहता हूँ, बहुत इंपोर्टेंट है रच्चा के लिए, ये एक पोर्ट सिटी है, समुद्र के निकट, और अगर मार्यू पोल पर रूस पूरी तरह से कब्जा कर लेता है, तो दक्षिन पूर्भी यूकरेन पर हावी पोह जायेगा, ये बहुत क्रिटिकल जगह है, पोर्ट सिटी है, इसे क्राइमिया से जोड़ने में, मार्यू पोल और। खेरसान ये दो शहर हैं जो बहुत क्रिटिकल और यहाँ पर जबर्दस्त बंबारी पिछले 28-30 दिनों से चल रही है रूस पूरी तरह से अभी भी मार्यूपोल पर कबजा नहीं कर पाया इससे पहले रूस का आरोब था कि यूक्रेन ने जानमूज कर आम लोगों को वहाँ एक ढाल बनाकर human shield बनाकर रखा हुआ है कम से कम 20,000 यूक्रेनी थे जो की वहाँ फसे हुए थे एक थेटर पर बंबारी करकर मासूमों को मारने का आरोब लगा है व्लादिमीर पूतिन और रूस की सेना पर उन्हें वार क्रिमिनल करार दिया गया लेकिन फिलहाल ये तस्वीरें वहाँ की एक industrial port city मारियूपोल के steel plant को पूरी तरह से तबहा कर दिया रूसी air strikes ने मारियूपोल में रूस की भारी बंबारी और रूसी टैंक का मारियूपोल में हमला एक और ख़वार इस वक्त महायुद में आ रही है आपको बता दे मारियूपोल में रूस की भारी बंबारी चल रही है मारियूपोल में रूसी टैंक का बहुत बड़ा जमावडा देखा गया है रूसी टैंक का मारियूपोल में बहुत भारी हमला चल रहा है तो aerial strike के साथ साथ अब surface पर artillery gun fire भी तेज हो गई है टैंक को की बंबारी अब मारियूपोल पर और तेज हो गई है तो सिर्फ aerial strikes ही नहीं अब ground पर भी force लगा कर रूसी सेना artillery के दम पर अपने टैंक को के दम पर मारियूपोल पर कबजा करना चाहती है हर तरफ धुआ, हर तरफ तबाही, हर तरफ द्राहिमाम यही नजारे दिख रहे हैं, यह satellite images है शहर का शहर पूरा तबाह हो गया industrial areas को बरबात करने का और उनको selectively target करने की कोशिश की जा रही है और अब रूस चाहता है कि मारियूपोल पूरी तरह से खाली हो जाए और वो वहाँ कबजा कर ले, कामिज हो जाए